ये आ, ये मैंने डिवाइन मैस्कुलाइन की करंट एनर्जी निकाली है। दोस्तों वो अब से कांटेक्ट करना चाहते हैं, वो इक्वल गिव एंड टेक करना चाहते हैं, वो जो है बहुत ही पैशनेट है आपके लिए, आपको बहुत सुंदर समझते हैं और इसलिए वो जो है आपसे कनेक्शन बनाना भी चाहते हैं और आपसे मिलना भी चाहते हैं। वो हर दिशा से कोशिश करना चाहते हैं, अपनी पूरी एनर्जी इस पे लगाना चाहते हैं, आपके साथ जस्टिस करना चाहते हैं, इक्वल गिव एंड टेक भी करना चाहते हैं और जो एक रहस्य है उसके ऊपर काम करना चाहते हैं कि ऐसा क्या है, समझना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि इस लड़की के अंदर ऐसा क्या है, ये जो हाई प्रिस्टेस है, ऐसा क्या है जो मुझे इतना अट्रैक्ट करता है, उसके ऊपर वो काम करना चाहते हैं, उसको समझना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, इस ट्विन फ्लेम जर्नी को एक्सेप्ट करना चाहते हैं, तो उसके ऊपर ये बहुत काम करना चाहते हैं। आपको एक हाई प्रिस्टेस की तरह समझते हैं, एक बहुत ही स्पिरिचुअल, बहुत ही सुलझी हुई, समवेयर आपकी क्या जगह है लाइफ में वो उनको समझ में आ गया है और आपको वो स्टेज देने के लिए उसके ऊपर वो काम करना चाहते हैं, आपको वो स्थान देना चाहते हैं। अब ये हाई प्रिस्टेस के लिए कुछ भी करने को रेडी है, तैयार है। तो जल्दी ही कनेक्शन आ सकता है, बहुत लोगों को कांटेक्ट आ सकता है और बहुत लोगों को आ भी रहे हैं। ओके, नोइंगली अननोइंगली आ रहे हैं, कुछ लोगों को डायरेक्टली आ रहे हैं, कुछ लोगों को इनडायरेक्टली आ रहे हैं, बट आ ज़रूर रहे हैं। तो कॉन्टैक्ट स्टार्ट हो चुके हैं ट्विन फ्लेम्स जर्नी में। ओके, तो ये करंट एनर्जी है ट्विन फ्लेम्स की और डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी बता देती हूँ। डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी ऐसी है कि अ, वो देखो उसकी जो है वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेक्टेशन तो नहीं कहूँगी कि उसको पता चला है कि भाई एक्सपेक्टेशन से कुछ नहीं होने वाला। कहीं ना कहीं वो जो इतिहास की औरतें भी है उनका जो है स्टडी कर रही है कि किस तरह औरतों पे, क्योंकि ये जर्नी भी तो फेमिनाइन एनर्जी के साथ न्याय देने की जर्नी है, फेमिनाइन एनर्जी को बैलेंस करने की जर्नी है। तो उसको समझ में आ रहा है कि बीते कई सालों से लेकर समाज में औरतों को कैसा स्थान दिया गया है कि मर्द जो है कुछ भी कर सकते हैं बट औरत कुछ नहीं कर सकती। उसको जैसे वो कोई गुड़िया है या कोई चीज़ है या कोई ये है, उसको उसकी क्या प्रायोरिटी है, उसके लिए क्या अच्छा है ये लोग नहीं देखते, खुद के लिए क्या अच्छा है वो लोग देखते हैं। तो वो कहीं ना कहीं डिवाइन मैस्कुलिन को मतलब वो बुरा भी नहीं सोचते, बट समवेयर उसको लगता है कि उसका अपना कौन है, तो उसका अपना ईश्वर है जो उसके लिए सोचता है, बाकी उसके लिए कोई नहीं सोच सकता, ऐसा डिवाइन फेमिनाइन सोचती है। और वो किसी से भी कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखना चाहती। इनफैक्ट वो आ, किसी चीज़ की ओर पागल होकर भागना नहीं चाहती किसी चीज़, वो भी प्रैक्टिकली ही सोचना चाहती है, जैसे कि डिवाइन मैस्कुलिन आज तक सोचते आ रहे हैं।